घर के वाटर टैंक में इस खाली पाइप का क्या काम? स्पोर्ट्स कार के पीछे ये चीज़ क्या होती है? और tennis बॉल्स पर इन कर्व्स का hiddenpurpose क्या है? ठीक ऐसे ही बहुत से सवाल हमारे दिमाग में आते ही रहते हैं, जिनके ही इंटरेस्टिंग आंसर्स के लिए हमने बनाई है fun interesting things with purpose की सीरीज़, जिसके नौवें पार्ट में आप सभी का स्वागत है। तो हो सके तो अपने ब्रेन के न्यूरॉन्स को गिन लो, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद इनकी संख्या बढ़ने वाली है। यार हम सभी के घरों के छत पर आसानी से नज़र आने वाला हम सभी का ही पर्सनल कुआँ हमारे घर का वाटर टैंक ही होता है। एक वाटर टैंक लगभग सभी घरों के छत पर आराम से धूप सेकता हुआ दिख जाएगा। पर यार क्या आपने वाटर टैंक के साथ जुड़े इस टी स्ट्रक्चर पर गौर किया है? यार आपको तो पता ही होगा कि बिना पर्पस के हम इंडियंस फ्री का कोई भी छोटा से छोटा चीज़ नहीं लगाते हैं। फिर भी इतने बड़े टी जैसे पाइप को सब लगाते ही क्यों है? इसमें तो कोई नल भी नहीं लगता। फिर इसका पर्पज क्या है? गाइस एक्चुअली में इस टी जैसा स्ट्रक्चर को टी पाइप कहा जाता है। इस पाइप की वजह से हम सभी के घरों में वाटर का फ्लो अच्छी तरीके से प्रॉपरली मेंटेन रह पाता है। यार अगर ये पाइप नहीं होगी तो हमारी टंकी पर भी वैसे ही प्रेशर क्रिएट होगा, जैसे बिसलेरी की बोतल को पूरा मुँह लगाकर पानी पीने से बोतल पर पड़ता है और वो पिचक जाता है। यार अगर आप एक ट्रू डिफेंस लवर हैं तो आपको भी ये फैक्ट शॉक्ड कर देगा। यार एयरफोर्स में fighter jet का बहुत बड़ा रोल होता है और इन्हीं fighter jets के हेल्प से हमारे सोल्जर्स अपने दुश्मन को आसमान से गिराकर खजूर में अटका देते हैं। गाइस अक्सर ही हम सभी लोगों को ये लगता है कि fighter jet में अटैच ये चीज़ रॉकेट होती है, मगर भाई ये चीज़ रॉकेट नहीं है, बल्कि इसका पर्पज तो कुछ और ही है। गाइस इस चीज़ को ड्रॉप टैंक या external टैंक कहा जाता है, क्योंकि ये रॉकेट जैसा दिखने वाला स्ट्रक्चर कोई रॉकेट नहीं, बल्कि एक डिटैचेबल फ्यूल टैंक होता है। यार ये टैंक एक बार में छह सौ यूएस गैलन यानी कि तकरीबन तेईस लीटर तक के फ्यूल कैरी कर सकता है, ताकि कोई भी fighter jet इसे अपनी इमरजेंसी सिचुएशन में यूज़ कर सके और इसे डिटैचेबल इसलिए रखा जाता है ताकि इमरजेंसी सिचुएशन में ही इसे गिराकर पायलट जेट की स्पीड बढ़ा सके। यार आज तक हमने जितने भी supercars को देखा है, उनमें से अधिकतर में हमें यह स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। मगर ये आखिर होता क्या है और इसका काम क्या है? देखो यारो, जब कार स्ट्रेट लाइन में चलती है तो टायर्स और फोर्स का डायरेक्शन बिल्कुल सेम होता है, लेकिन जब भी कार को टर्न करना होता है तो उस समय कार्स पर बहुत सारे फोर्सेस एक्ट करते हैं और यही फोर्सेस कार्स को इम्बैलेंस कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी एक्सीडेंट हो जाती है। यार इसी सेम प्रॉब्लम से बचने के लिए मॉडर्न supercars में ये बैक विंग्स लगाए जाते हैं। ये कार को एरोडायनेमिक बनाने के साथ साथ बैलेंस करने में भी काफ़ी मदद करता है। टर्न करते समय ये विंग्स सभी फोर्सेस को आपस में बैलेंस करने के लिए नीचे की तरफ़ फोर्स लगाते हैं, जिसे डाउन फोर्स भी कहा जाता है। और यार इसी के कारण कोई भी स्पोर्ट्स कार अपनी मैक्सिमम स्पीड के साथ टर्न कर पाती है। यार आपके बचपन की इंजीनियरिंग की यादों को ताज़ा करते हुए चलो एक ऐसे कमाल के पर्पस के बारे में जान लेते हैं, जिसके बारे में आपने शायद ही कभी सोचा हो। और भाई अगर सोचा भी होगा तो फिर गूगल बाबा से पूछना भूल गए होगे। यार आपने अपने घरों में कभी न कभी वॉशिंग मशीन, सीपीयू, मोबाइल के पार्ट्स को खुला तो ज़रूर से देखा होगा। यार इन सभी इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे कॉमन पार्ट होता है ये ग्रीन बोर्ड, जिसे सर्किट बोर्ड भी कहा जाता है। लेकिन गाइस ये सोचने वाली बात है कि ये बोर्ड हमेशा ग्रीन कलर में ही क्यों नज़र आता है। यार सच्चाई तो ये है कि सर्किट बोर्ड हर कलर का हो सकता है और ये रेड ब्लू कलर्स में भी अवेलेबल होता है, मगर मोस्ट ऑफ़ द कंपनीज़ हमेशा ग्रीन कलर की बोर्ड क्यों यूज़ करती हैं? ऐसा क्या कनेक्शन है सर्किट बोर्ड और ग्रीन कलर में? यार एक्चुअल में ग्रीन पार्ट सर्किट के रेजिंग की वजह से होता है, जिसे सोल्डर मास्क भी कहा जाता है, और इसका यूज़ सोल्डर को रस्ट से बचाने के लिए किया जाता है। यार सर्किट बोर्ड में ग्रीन कलर की वजह से विजिबिलिटी भी बढ़ जाती है, मतलब कि हम उसमें लगे छोटे छोटे चिप्स को आसानी से देख पाते हैं। साथ ही कुछ फैक्ट्स ये भी बताते हैं कि ग्रीन कलर वर्कर्स की थकान को दूर करके उनकी इफिशियंसी बढ़ाता है। You know जैसे नेचर की ग्रीनरी को देखकर हमें कितना ज़्यादा मज़ा आता है। वैसे यार ये नॉलेज अभी तो आपको पैसे नहीं दिलाएगी but knowledge never goes wasted इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए दिल से thanks for watching this entire video.